छत्तीसगढ़ समेत कई राज्यों के किसानों से धान खरीद बढ़ाएगी सरकार। जी हाँ, अब अन्नदाताओं को ज्यादा कीमत मिलने की उम्मीद की जा रही है। दरअसल केंद्र सरकार जन कल्याणकारी योजनाओं के लिए चावल की उपलब्धता बनाए रखना चाहती है। ऐसे में FCI किसानों से धान खरीद बढ़ाने जा रही है, क्योंकि उसे बफर स्टॉक लिमिट टारगेट को पूरा करना है। FCI ने कहा है कि छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मध्य प्रदेश समेत उत्तर प्रदेश के किसानों से धान की खरीद को बढ़ाया जाएगा। वहीं धान खरीद कीमत ज्यादा मिलने की भी संभावना जताई जा रही है, क्योंकि कुछ राज्य MSP बोनस की घोषणा करने वाले हैं। वहीं सभी जनकल्याणकारी योजनाओं के लिए पर्याप्त मात्रा में चावल की उपलब्धता बनी रहने की बात कही गई है। भारतीय खाद्य निगम FCI ने इस साल गेहूं की कम खरीद के कारण किसी भी समस्या की आशंका को खारिज कर दिया है और सभी कल्याणकारी योजनाओं के तहत वार्षिक आवश्यकता से अधिक मात्रा में चावल खरीद करने का विश्वास जताया है। जन कल्याणकारी योजनाओं के लिए सालाना चावल की जरूरत 41 मिलियन टन है और 2 जनवरी तक FCI ने 31.1 मिलियन टन खरीद कर ली है। FCI के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अशोक कुमार मीना ने कहा कि बफर स्टॉक के लिए चावल की उपलब्धता के बारे में चिंता का कोई कारण नहीं है। उन्होंने कहा कि अब तक खरीदे गए चावल की मात्रा कल्याणकारी योजनाओं की आवश्यकता को पूरा करने के लिए पर्याप्त है, जबकि सभी कल्याणकारी योजनाओं के तहत चावल की वार्षिक आवश्यकता 41 मिलियन टन है और चालू सीजन अक्टूबर 2023 सितंबर 2024 के लिए 2 जनवरी तक 31.1 मिलियन टन खरीद हो चुकी है। उन्होंने कहा कि हम खाद्यान्न जरूरत को पूरा करने के रास्ते पर हैं। एक अक्टूबर को सीजन शुरू होने के बाद से पहले तीन महीनों में चावल की खरीद पिछले साल की अवधि में चौंतीस दशमलव सात नौ मिलियन टन से चौदह प्रतिशत गिरकर उनतीस दशमलव नौ तीन मिलियन टन हो गई है, जबकि अक्टूबर से दिसंबर 2022 में चावल की खरीद 2021 के स्तर से 11 प्रतिशत अधिक थी। विशेषज्ञों का मानना है कि चालू वर्ष की चावल खरीद बावन दशमलव एक तीन मिलियन टन के लक्ष्य से बड़े अंतर से चूक सकती है। FCI की ओर से कहा गया कि कम खरीद का एक कारण यह है कि खुले बाजार में धान की कीमतें भी बहुत अधिक हैं। दूसरा कारण यह है कि विधानसभा चुनावों के कारण तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में खरीद की गति धीमी थी। उन्होंने कहा कि आगे चलकर धान की खरीद में तेजी आने की संभावना है, क्योंकि ये राज्य किसानों को बोनस देने की घोषणा करने वाले हैं। वहीं उत्तर प्रदेश में धान की खरीद सुस्त रही है। Bureau report, Market Times TV.